हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ का chapter number five, does it look the same. Mean जैसे हमने थर्ड और फोर्थ क्लास में किया है कि कुछ चीज़ें दी होती है जिनका आपको मिरर हाफ बना बताना होता है, यानी कि जैसी वो शेप आपको दिखाई दे रही है उसी का सेम पोर्शन आपको साइड में बनाना होता है। जैसे ये सर्कल होता है, ओके, तो सर्कल के बीच में अगर हम लाइन लगा दें तो ये इसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। या फिर अगर मैं इस लाइन के ऊपर मिरर रखूँ तो मुझे सेम इस तरह का दूसरा पार्ट मिलेगा। सो इसे क्या बोलते हैं कि क्या मैं सेम दिखाई दे रहा हूँ, जैसे कि आप मिरर में देखते हो। सो मिरर में क्या होता है, आप अपने आप को ही देखते हो same as it is. So same वही चीज़ आपको यहाँ दिखानी है। यहाँ पर जो है कुछ शेप्स दी होंगी जिनको बीच में से या कहीं से भी उनके ऊपर एक डॉटेड लाइन बनाई होगी। तो उसके बाद आपको बताना है क्या वो डॉटेड लाइन के दोनों तरफ वो चीज़ सेम दिखाई दे रही है या फिर अलग है। सो, इसी का क्वेश्चन है, मीन्स इसी टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, does it look the same, क्या वो सेम है या नहीं। नाउ पैटर्न वन, अब यहाँ पर इसने यहाँ पर लाइन लगाई है ये वाली, सो क्या ये दोनों साइड से सेम है? So that is same, same इसके लिए है, यहाँ भी सेम है। अब मेक योर ओन पैटर्न, अब आपको अपने पैटर्न बनाने तो उसमें जस्ट क्या करना होता है, एक पेपर लेना है, देन उसको फोल्ड कर देना है। फोल्ड करने के बाद उस पर इंक डालनी है, ओके, थोड़ी सी इंक उस पेपर के ऊपर डालनी है। जन जहाँ से आपने फोल्ड किया था उसको फिर से फोल्ड कर दो और चाहे उसको दो टाइम फोल्ड कर दो, मीन्स ये आप पे डिपेंड करता है कि आप उसे कितना फोल्ड करना चाहते हो। तो जैसे ही आप उसे फोल्ड करोगे तो वो क्या होगा, इस तरह से वो जो आपने इंक या जो भी कलर डाला है वो इस तरह से स्प्रेड हो जाएगा। सो आपकी एक जो शेप या फिगर वहाँ पर बन जाएगी। Now can you cut this pattern in such a way that you get two similar mirror halves. तो क्या आप इसको इस तरह से कट कर सकते हो कि आपको जो है मिरर हाफ्स मिल जाएंगे? यस। तो जैसे कि मैं यहाँ से कट कर दूँ, ओके, सो मुझे मिरर हाफ्स मिलेंगे, मीन्स यहाँ और ये दोनों साइड क्या है, सेम है। लेकिन अगर मैं इसको यहाँ की बजाय ऐसे अगर मैं इसे कट करती हूँ, मीन्स आधा पोर्शन ये आधा ये, तो क्या ये मिरर हाफ्स हैं? देखो ये बिल्कुल भी दोनों सेम नहीं है, तो ये मिरर हाफ नहीं होगा। हम इसे जो है सिर्फ वन वे में ही कट कर सकते हैं इस तरह से, तभी वो मिरर हाफ्स बनेंगे। Now look at this pattern. अब इस पैटर्न की तरफ देखो, the dotted line divided the shape into two halves. अब ये जो लाइन थी इसने इसको जो है दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक पार्ट ये एक ये। But it if you fold it along the dotted line, लेकिन अगर आप इसको फोल्ड करते हो डॉटेड लाइन के अकॉर्डिंग, यानी कि ये वाले पोर्शन को इसके ऊपर रख देते हो, the left one does not cover the right one completely, तो ये इस तरह से हो जाता है, वो पूरा कंप्लीट नहीं कर रहा है सेकंड वाली इमेज को। यानी कि अगर आप, जैसे आपने एक पेपर लिया, ठीक है, आधा पोर्शन ये है, अब ये सर्कल है, अब सर्कल पे बीच में एक लाइन लगा रहे हैं, ओके, अब अगर मैं इस लाइन के बिल्कुल इधर इसको फोल्ड करूँ तो ये कम्प्लीटली फोल्ड हो जाएगा, लेकिन अगर मैं यहाँ पे एक लाइन लगा दी और अब मैं इस सर्कल को इस लाइन के अकॉर्डिंग फोल्ड कर रही हूँ तो वो कम्प्लीटली उसको कवर नहीं करेगा। जैसे इसको मैं इधर फोल्ड करूँ तो इस पार्ट को पूरा कवर नहीं करेगा, वो सिर्फ इतना ही कवर करेगा। तो ये मिरर हाफ्स नहीं होते। मिरर हाफ्स कब होंगे? जब वो कम्प्लीटली कवर कर रहा है दूसरे वाले हिस्से को। Now look at the other shape. अब यहाँ पर कुछ और शेप दी, अब देखो ये वाली शेप, अब इसको जैसे ही इन्होंने इस लाइन से फोल्ड किया तो वो दूसरे वाले पार्ट को कम्प्लीटली क्या किया है, कवर किया। तो ये क्या है, मिरर हाफ्स। सेम जो है यहाँ पर इन्होंने दिया है, इस पार्ट से अगर आप फोल्ड करोगे तो ये उसको कंप्लीट करेगा, ये भी मिरर हाफ्स होंगे। इसको करोगे तो ये भी क्या होगा, ये यहाँ पर आ जाएगा, ये वाला पोर्शन यहाँ आ जाएगा और ये दोनों हाफ हाफ हो जाएंगे। तो ये भी क्या बन जाएगा आपका मिरर हाफ्स। अब यहाँ पर कुछ प्रैक्टिस के लिए दिए हैं कौन कौन से मिरर हाफ्स हैं, आपको जस्ट बताना है। Which shapes are divided into two mirror halves by the dotted line. जो मिरर हाफ्स में डिवाइड है वो बताना है। तो ये देखो ये सेम है। अब इसको अगर हम डिवाइड करते हैं तो इसको देखो, अगर आपने डिवाइड किया तो ये पोर्शन अलग है, अगर आप इसको इसके ऊपर फोल्ड करते हो वो कम्प्लीटली नहीं आएगा। So that will be no. ये येस हो जाएगा आपका, ये येस, देन ये भी येस, उसके बाद ये भी आपका येस होगा बिकॉज इसको आप फोल्ड करोगे तो कंप्लीट, सॉरी ये वाला नहीं होगा बिकॉज यहाँ पर आप देखोगे यहाँ स्पेस कम है और यहाँ ज़्यादा है, तो ये नहीं होगा। उसके बाद बटरफ्लाई भी नहीं होगी, अगर बटरफ्लाई में इस तरह से होता तो हो जाता, लेकिन ये पोर्शन बड़ा है ये छोटा है, सो नहीं होगा, ये कम्प्लीटली हो जाएगा। अब हमें क्या देखना है, सिर्फ वो कम्प्लीटली फोल्ड करना चाहिए, ठीक है। वैसे मिरर हाफ्स का मतलब क्या होता है कि वो सेम चीज़ आपको वहाँ भी दिखाई देनी चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम करते हैं, ठीक है, यहाँ पर ट्रायंगल बना हुआ है लेकिन इस तरफ ट्रायंगल नहीं है, तो अगर सिर्फ उसको कवर करना है कि वो उसको कम्प्लीटली कवर कर रहा है तो ठीक है, लेकिन अगर वो उसका मिरर हाफ्स भी पूछ रहे हैं, अब देखो जैसे आप मिरर में देखते हो तो आप खुद को ही देखते हो, किसी और को तो नहीं देखते, तो सेम चीज़ है। अगर हम इस चीज़ को मिरर में देखेंगे तो क्या दिखना चाहिए हमें, ट्रायंगल, लेकिन इस तरह से यहाँ पर ट्रायंगल दिखना चाहिए, लेकिन यहाँ पर नहीं दिख रहा, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग। अब ये करेक्ट है, ये रॉन्ग है, ये करेक्ट है, ये रॉन्ग है। अब इसके लिए हमें देखना है। अब ये देखो अगर ये मिरर हाफ्स होता तो ये चीज़ यहीं पर दिखाई देती हमें, जहाँ जो सी चीज़ हमें जहाँ है वही दिखाई देनी चाहिए ना, लेकिन ये यहाँ पर नहीं है, सो ये भी क्या होगा, नहीं होगा। सो सेम इस तरह से हमें फाइंड आउट करना था। अब देखो एक मिरर का गेम दिया इन्होंने, क्या किया, here is a picture of a dog, you can place a mirror on the dotted line. अब आप क्या कर सकते हो, एक छोटा सा मिरर ले सकते हो और ये जो डॉटेड लाइन है ना ब्लू कलर की, इसके ऊपर आप रख सकते हो। देन उसके आप ऊपर आप रखोगे तो आपको मिरर में इस तरह से दिखेगा ये वाला पोर्शन। ओके, सो सेम इसी तरह से इन्होंने कुछ क्वेश्चन दिए हैं। अब जैसे इस तरह से अगर मैंने रखा, पहले इधर रखा और फिर इधर, तो इस तरह की शेप बन रही है। नाउ अब यहाँ पर कुछ शेप्स दे दी, जैसे ये शेप बनी है तो ये इस जो डोगी है इसके पोर्शन के या फिर इस ड्राइंग के कहाँ पर उन्होंने उसको रखा है।
ओके, तो ये कहाँ पर होगी? ये होगी आपकी यहाँ पर, इसके बिल्कुल हाफ से वो जाएगी एंड थोड़ा थोड़ा पार्ट जो है वो पूरा मीन्स उसकी टेल का एंड then उसके पाँव का थोड़ा थोड़ा पार्ट लेगी इस तरह से, ठीक है। ये इसके पाँव हो गए, ये इसकी टेल थी, बीच में कुछ नहीं है और ये दोनों पार्ट क्या हो जाएंगे, आपस में मिल जाएंगे। ओके, नाउ अगर इसके लिए बात करते हैं तो ये इसका सिर्फ फेस, फेस का हाफ पार्ट इन्होंने किया है, आइज से थोड़ा सा नीचे इस तरह से, सो इस तरह का बन जाएगा। अब इसमें क्या किया, इसमें ये जो ऊपर वाला है ना, यहाँ पर इन्होंने मिरर रखा है। आप एक मिरर लेके उससे ट्राई भी कर सकते हो, सो वो अच्छे से हो जाएगा। सो यहाँ पर अगर आप उसके ऊपर मिरर रखोगे तो आपको क्या मिलेगी, एक जस्ट, अ, शेप मिल जाएगी आपको जो चाहिए वो। ओके, अब यहाँ पर ये वाली शेप मिलनी चाहिए, तो यहाँ पर वो कहाँ पे रखेंगे, यहाँ पर जो मिरर रखा है वो इन्होंने बिल्कुल बीच में रखा है। सो इस तरह से अगर आप बीच में मिरर रखेंगे तो आपको ये शेप मिल जाएगी, मीन्स थोड़ा सा टिल्ट करके रखेंगे तो इस तरह से ये ट्रायंगल शेप भी बन जाएगी और आपको ये शेप भी मिल जाएगी। Now Winky has made a red and white shape, तो उसने रेड एंड वाइट शेप बनाई है। Make a line on the white box where you keep the mirror to get that shape. तो अब आपको जो है, जैसे इन्होंने देखो यहाँ पे लाइन बना दी कि आपको इस तरह की शेप मिली है, तो इसी तरह से आपको बताना है कि आप कहाँ पर अपनी लाइन लगाओगे कि आपको इस तरह की शेप मिलेगी। सो हर एक में आपको इस तरह से यहाँ पर डॉटेड लाइन बना के और वो बताना है कि वो शेप कौन सी होगी। तो यहाँ पर देखो ये जो बीच वाला पोर्शन है, ओके, यहाँ पर आपको रखना है। तो यहाँ पर आप अगर इस इधर रखोगे तो ये वाली ही साइड आपको फिर से दिखाई देगी इस तरह से। नाउ अब ये वाला हमें दिया है, सो इसमें क्या है, ये हाफ वाला जो पोर्शन है यहाँ पर इन्होंने रखा है, मीन्स इसके साइड में वो रख रहे हैं। ये वाली साइड को आप देखोगे तो इस तरह से दिखाई देगा। सो अब इसमें क्या करना है, इसमें देखो यहाँ पर ये रेड है, सो मीन्स ये वाले पोर्शन का आपको बताना है कहाँ पर होगा। सो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से ये वाइट की तरफ, because यहाँ पर क्या है ये वाइट वाला है। आप मिरर के साथ अगर इसको करेंगे तो वो ज़्यादा इजी रहेगा, बिकॉज आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हो फिर उसको। ओके, सेम यहाँ पर अब आपको इसका बताना है कि इसका कहाँ पर होगा। सो अब ऊपर जो है इसमें, अ, आपका जो रेड वाला पोर्शन है वो रहेगा और नीचे जो है आपका ये पोर्शन भी उनका कम्प्लीटली दिखाई दे रही है। सो ये जो मिरर है, अब ये देखो ये क्या है, हाफ हाफ आ रहा है। सो मीन्स कुछ ना कुछ पार्ट इसका है लेकिन कम्प्लीटली नहीं है, जबकि पूरा पार्ट क्या है इसका। तो वो मिरर को इस तरह से रखा है। सो इस तरह से आप कर सकते हो इनको। नाउ हाफ अ टन, अब हाफ अ टन क्या होता है, once there was a king, पहले यहाँ पर एक स्टोरी है, तो एक किंग होता है, he was upset being because thieves kept stealing costly jewels from his locker, क्योंकि जो, अ, थीव्स थे वो बार बार उसके लोकर से चीज़ें निकाल लेते थे। Here is what a locker looked like. So ये लोकर इस टाइप का है, अब आप देख सकते हो कैसा दिखाई दे रहा है ये इस तरह का।
So the locker could be open by giving its handle half a turn. तो अब क्या होता था कि अगर आप इसको हाफ घुमा दोगे, ठीक है, अब हाफ का मीन्स क्या होता है, जैसे यहाँ से शुरू किया एंड यहाँ पर, मीन्स उसका जस्ट उल्टा कर देना है, और सेम जब आप उसको वापस वहीं पर लाके छोड़ दोगे तो वो बंद हो जाएगा। The king would often leave the locker open thinking it was locked. तो क्या होता था कि वो बार बार उसको ओपन छोड़ देता था, उसे लगता था कि उसने बंद कर दिया। तो उसका रीज़न क्या है, आप देखो ओपन एंड क्लोज कोई भी डिफरेंस नहीं है दोनों में, दोनों क्या हो रहे हैं बिल्कुल सेम दिखाई दे रहे हैं। सो इस वजह से किंग क्या है हमेशा कंफ्यूज रहता था। One day his clever daughter gave him an idea which he liked very much. Now he never got confused. तो एक दिन उसकी डॉटर ने उसे एक आइडिया दिया कि आप ऐसे करो तो फिर कोई भी डाउट नहीं रहेगा। सो आप गेस कर सकते हो क्या आइडिया होगा। The king's daughter asked the king to put a dot on one of the yellow blades. तो उसकी डॉटर ने क्या बोला कि ये जो येलो वाला ब्लेड है ना, इसके ऊपर क्या लगा दो, एक डॉट लगा दो। अब डॉट लगाने के बाद ऊपर है तो ओपन है और डॉट अगर नीचे है तो लॉक है। So the king has such many had many such lockers with different handle. तो राजा के पास इस तरह के बहुत सारे हैंडल्स है, तो इस जो हाफ टर्न करने से खुल जाते थे। हाफ टर्न मीन्स ऐसे बिल्कुल उल्टा हो जाना उसका, ठीक है, जिस पोजीशन पे है उससे बिल्कुल उल्टा, यानी कि पहले अगर ऐसे है तो हाफ टर्न में क्या होगा, नीचे। ओके, सो इस तरह से वो बिल्कुल उल्टे हो जाते थे, तो इसलिए वो हमेशा कंफ्यूज रहता था। यहाँ पर और भी बहुत सारे हैं, तो आपको बताना है कि इनकी तरफ क्या करना है। सो सब में क्या करना है आपको, सेम इसी तरह से ये लोकर के ऊपर इस तरह से डॉट बना देने हैं। आप चाहो तो ऊपर भी डॉट बना सकते हो या साइड में भी बना सकते हो। सो, ये क्या हो जाएंगे, ये वाले पोर्शन जो भी हमने किए ये हैं ओपन, और इनको हाफ टर्न करेंगे तो क्या होंगे, closed. Now same as half turn. अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सेम रहती हैं हाफ टर्न के बाद में। Guess which of the shapes below would look like the same after half a turn. जिनको अगर आप टर्न भी कर दोगे तो वो सेम रहेंगी। अब देखो ये, ये सेम रहेगी, सेम रेक्टेंगल भी सेम रहेगा, सर्कल भी सेम रहेगा, this portion भी सेम रहेगा, because इनको आपको जस्ट क्या करना, उठा के दूसरी तरफ कर देना है। <clears throat> लेकिन ये चीज़ें तो सेम रहेंगी ना, इनमें कोई डिफरेंस नहीं होता। सेम ट्रायंगल वगैरह ये सब चीज़ें क्या है, अगर आप इनको टर्न करते हो तो भी ये क्या रहेंगी, just as it is. Do you find it difficult to tell? If yes, there is a way to check your guess. Here you can do it. Take any of the shape, उसमें से कोई भी एक shape low, trace it outline on a sheet of paper. उसके बाद उसे ट्रेस कर लो, ठीक है। मीन्स उसे क्या करना है, ट्रेस, मीन्स उसको जो है, ड्रॉ कर लेना है जो भी पेपर लोगे उस पर। Then now keep shape on its outline, उसके बाद जो शेप को वहाँ पर रखो एंड then उसको हाफ टर्न कर दो। अब देखो कि क्या वो वहीं पर है या नहीं। सो नेक्स्ट जो है प्रैक्टिस टाइम के लिए कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, find out which letter in the English alphabet look the same after half a turn. So कौन से लेटर ऐसे हैं जिनका आप हाफ टर्न करोगे उसके बाद भी वो सेम दिखाई देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे एच, एच का अगर हाफ टर्न या यानी कि वापस यहाँ पर लेके आए सेम हो जाएगा। आई भी क्या होगा, सेम रहेगा। सो इसी तरह से आपको फाइंड आउट करने के कौन कौन से लेटर हैं जो सेम रहेंगे। Now which of these English word read the same on half a turn. अब इनमें से कौन से हैं जो सेम पढ़े जाएँगे अगर उनको हाफ टर्न करो तो, ठीक है। अब जेड क्या हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा, देन ओ ओ एन ये इस तरह से हो गया, तो ये तो सेम नहीं पढ़ा जाएगा। अब इसको हाफ टर्न किया तो ये इस तरह से हो गया एम, सो ये भी सेम नहीं पढ़ा जाएगा। सो अब इसको देखो एस सेम रहेगा, देखो अब एस का कितना भी टर्न करो क्या होगा, सेम रहेगा। सो एस को हम यहाँ भी लिख सकते हैं, ओ भी आ सकता है यहाँ पर, ओके। उसके बाद डब्ल्यू का क्या बन जाएगा, एम बनेगा, then I as it is रहेगा, एम का क्या बन जाएगा, डब्ल्यू बन जाएगा, and S as it is रहेगा। तो इसको हम एज इट इज़ पढ़ सकते हैं, इसको भी एज इट इज़ पढ़ सकते हैं, और एन, एन भी क्या रहता है, सेम रहेगा। सो इसको भी हम एज इट इज़ पढ़ सकते हैं after half a turn. Now give half a turn into the number from 0 to 9 and find which number, uh, of them still look the same. कौन से नंबर सेम रहेंगे? So 0 as it is रहेगा, 1 एज इट इज़ रहेगा, 2 नहीं होगा, 3 एज इट इज़ रहेगा, 4 भी नहीं होगा, 5 भी नहीं होगा, 6 भी नहीं होगा, बिकॉज 6 को अगर आप उल्टा करोगे तो 9 बन जाएगा और 9 को उल्टा करोगे तो 6 बन जाएगा। Then 8 will be as it is, 7 will not. So कौन कौन से नंबर हैं, 0 1 3, एक्चुअली 3 भी नहीं होगा बिकॉज अगर 3 को हम करते हैं तो वो इस तरह से हो जाएगा, सो 3 भी वहाँ पर नहीं आएगा। Then 0 1 and 8। सो ये नंबर वो हैं जो हाफ टर्न के बाद सेम रहेंगे। Now think of all 2 and 3 and 4 digit number which look the same after half a turn. So ऐसे नंबर को आपको जो है देखना है जो सेम रहते हैं आफ्टर टर्न करने के बाद में। जैसे 2 डिजिट नंबर में 1 1 हो गया, सो 1 0 हो सकता है, ओके, अ, 88 हो सकता है। सेम ऐसे ही 3 डिजिट का बताना है, 1 0 1 हो गया, 1 1 1 हो गया, 1 1 0 हो गया, देन 1 0 1 ऑलरेडी इन्होंने कर दिया है, 8 0 8, triple eight, eight eight zero, eight eight one and 1 eight eight. So इस तरह से हम ये नंबर्स लिख सकते हैं। सेम अब हमें 4 डिजिट का फाइंड आउट करना है, सो इतने नंबर इन्होंने दे दिए, उसके बाद और बना दो जो भी आपको जैसे भी आपको ध्यान लगता है या जैसे भी आपको ईजी लगता है। सेम देखो मैं और डिजिट नहीं ले रही हूँ, मैं सेम सिर्फ उन्हीं नंबर से बना रही हूँ। 4 टाइम्स जो है 8 लिख दिया एंड 2 टाइम्स 8 लिख दिया, 1 टाइम 0 एंड 1 टाइम 1। सो ये हो गए हमारे नंबर्स। आप और भी नंबर्स इनसे बना सकते हो। Now which among the following picture will look the same after half a turn. So कौन कौन सी पिक्चर जो है हाफ टर्न के बाद सेम लगेंगी, this one, this one, this, this and this. अब इसमें क्या होगा, ये ऊपर चला जाएगा, पी जो है नीचे आ जाएगा और इसके पाँव ऊपर हो जाएंगे, तो ये वाली नहीं होंगे।
Now activity time. Have you ever seen a windmill? क्या आपने कभी विंड मिल देखा है? What is the use for? अब ये किस लिए यूज़ किया जाता है? तो ये क्या होता है, कई बार पावर यूज़, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह बनाने के लिए इन सब चीज़ों में यूज़ होता है। Now let us make a toy windmill. तो एक टॉय विंड मिल बनाना है, उसके लिए इन्होंने दिया है पहले एक शीट का, अ, पेपर शीट लेनी है, देन उसको इस तरह से हाफ फोल्ड कर लेना है, देन उसको कट कर लेना है जो येलो वाला पार्ट है उसको, sorry cut out the blue part of the paper. Now your sheet of paper will now look like a square. So इस तरह से स्क्वायर में दिखाई देगी अगर आप उसको कट कर लेते हो तो। उसके बाद जो ये रेड लाइंस दी हुई है इसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, उसको रेड लाइन लगानी है, देन ओपन द फोल्ड, उसके मतलब पहले उसको फोल्ड करना है रेड लाइन के अकॉर्डिंग, देन उसको क्या कर देना है, वापस से ओपन करना है। Now draw a circle, अब उनके बीच में एक सर्कल ड्रॉ कर लेना है। Now cut along the red lines, जो रेड लाइंस थी उनके अकॉर्डिंग क्या करना है, उसे कट कर देना है। एंड जहाँ तक सर्कल के पहुँचने तक, पूरा कट नहीं करना, पूरा कट करेंगे तो वो बिल्कुल अलग-अलग हो जाएगा। अब क्या करना है, एक पिन लेना है and make a hole on the four corner, और चारों कॉर्नर पर एक एक होल कर देना है। उसके बाद वो पिन से एक, अ, मतलब उसको फोल्ड करना है कॉर्नर तक जहाँ पे पिन लगाई है, एंड उसको वहाँ पर लगा देना है उसके ऊपर जो सर्कल था वहाँ पर। Now fold the corner such as hole lies on the top of the other, कि वो एक दूसरे के ऊपर लाई करे। Now pass the pin through the hole and fix it in the stick. उसके बाद इसे जो है होल में से पास करो और स्टिक से जो है फिक्स कर दो स्टिक के साथ में। Your windmill is ready, run with it and see how fast it's move. और जैसे जैसे आप इसको लेके भागोगे इसको सीधा करके, तो ये भी उतनी तेज़ी से मूव करेगा। So that's all for today. उसके बाद हम जो है आगे करेंगे वन फोर टर्न क्या होता है, एंड आपको बताना है कि विंड मिल जो है हाफ टर्न के बाद सेम दिखाई दे रहा है तो वो सेम दिखाई दे रहा है, और वन फोर टर्न में भी क्या होगा वो सेम दिखाई देगा। देन उसके बाद आएगा हमारा one four turn, one three third turn या फिर वन सिक्स टर्न, वो हम करेंगे कल। So that's all for today, thank you.